दोस्तो जारकन की देवगर जीले की पहचान बावाव वैतन मंदिल से की जाती हैं लेकिन इसके बावजूद देवगर में कई ऐसे परियाटन अस्थाल मौजूद हैं जहां पर घोमने के लोग दूर दूर से आते हैं हेलो एन वेलकम दोस्तो एक बर फिर से बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल में दोस्तो वीडियो में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भेना बूले जिससे हमारे वीडियो का नोटिपिकेशन आपक उस्तो पहले मिले तो चलिए दोस्तो वीडियो को श्टाट करते हैं । दोस्तो आज हम आपको बतलाने वाले हैं देवगहर के सब से पाँच खुबसूरत परियटन पर्यटन अस्थल के बारे में नंबर वन त्रिकुट परवत त्रिकुट परवत देवगर में सबसे रोमांच पर्यटन अस्थल में से एक है जहां पर आप ट्रेकिंग रोपवे वन्य जीवन एडवेंचर और एक सुरचित पर्यावरन वापसी का आनन ले सकते हैं यह एक लो की आसरम भी है नंबर टू नंदन पहाड देवघर के पश्चिमी में किनारे इस्थीत सुन्दर नंदन हिल्स एक परेटन अस्थल है पहाड़ी पर एक सीव मंदिर और एक नंदी मंदिर भी है नंदी भगवान सीव के वहान की एक बड़ी परतिमा भीस्तित है बच्चों के लिए एक पार्क भी है यहाँ पर एक बूट घर तता एक तरपन घर और बच्चों के लिए बहुत सारे जूले लगए हुए हैं नंदन पहाड पर नोका विहार के भी सुविधा उपलब्द हैं नंदन पहाड़ियों से सहर के मनुरम द्रिस्त का भी आनन दिया जा सकता है संद ब्रामाचार और एक अनुयाई ने किया था जो सहर से 8 किलोमेटर की दोरी पर तपवन में तपस्या करते थे नंबर फोर तपवन देवघर से 10 किलोमेटर के दोरी पर इस्थित तपवन अपने परसिद सिव मंदिर के लिए चाना जाता है गुफा और पहाड़ियों प कहते कि बालानंद ब्रामाचार ने यहाँ पर तप करके दिविता की प्राप्ति की थी नंबर फाइक सत्संग आस्रम देवघर के पश्ची में में स्थित सत्संग आस्रम जहारकन के परमुक्तिरत अस्थाल में से एक है इसकी अस्थापना ठाकूर अनुकुल चंद द्वारा की गई थी यह बहुती सोमय और सांत वातावरन में स्थित है सर्वधर्म मंदिर के अलावा यहाँ पर एक संग्राले भी है और चीणिया घर में मौझूद है तो दोस्तों देवघर के पांच खुबसूरत परेटनस्थल में आपको सबसे अच्छा परेटनस्थल कौन सा लगा हमें कॉमेंट्स करके जरूर बताएं